Hello student, today discuss triangle का वीडियो हम इसके तीन अपलोड कर चुके हैं, आज ये फोर्थ वीडियो है। तो क्वेश्चन नंबर वन है इसका, in a triangle A B C angle A दे रखा है thirty five degree and angle B दे रखा है sixty five degree, find the measure of angle C बताना है। तो हमें पता है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। तो यही है, we know that the sum of the angle of a triangle is 180 degree. Triangle के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। तो दो एंगल हमारे पास है, ए है, बी है, हमें सी निकालना है। तो क्या होता है हमारा एंगल है, एंगल ए है प्लस में एंगल बी प्लस में angle C. Angle A B दे रखा है हमारे पास, सी नहीं दे रखा, और तीनों का जो सम है वो होता है हमारा 180 डिग्री होता है, ये हमें पता है। तो हम ये निकाल देंगे, सी कैसे निकालेंगे, ये दो दे रखे, ए का दे रखा है, ए की वैल्यू दे रखी है 35 डिग्री और बी की दे रखी है 65 डिग्री। तो ए की जगह रखेंगे 35 डिग्री प्लस में, और बी की जगह क्या रखेंगे 65 डिग्री। ये दोनों की दे रखी है, ए की दे रखी है, ए इक्वल टू ये दे रखा 35, बी इक्वल टू 65, और सी हमारे पास नहीं है, सी हमें क्या निकालना है, एंगल है सी हमें फाइंड करना है। और टोटल सम इन तीनों का क्या होगा 180 डिग्री होगा। A plus B plus C, तो ए और बी की वैल्यू दे रखी थी, सी की नहीं दे रखी थी, तो हमने सी का सी रख दिया। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को प्लस करेंगे, 35 प्लस में 65 होता है 100, तो ये हो गया हमारा 100 डिग्री हो गया। और प्लस में सी हमें यहां से क्या करना है, फाइंड करना है, 180 डिग्री तीनों का सम होता है। अब हम वैल्यू सी की निकालेंगे, एंगल सी फाइंड करेंगे। Angle C is equal to ये 180 डिग्री है और ये 100 इस तरफ जाएगा, इज इक्वल टू से ना इस तरफ जाएगा, तो ये प्लस का इधर क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, साइन चेंज हो जाता है, इज इक्वल टू के इस तरफ आता है ना, जो प्लस है वो माइनस हो जाता है, माइनस है वो प्लस हो जाता है। तो वी सी की वैल्यू क्या आ गई, एंगल सी आ गया 180 में से 100 माइनस करेंगे तो आ गया 80 डिग्री, क्या आ गया 80 डिग्री, यही हमारा आंसर आ गया। एंगल सी हमें निकालना था, एंगल सी क्या आ गया 80 डिग्री का आ गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, in a triangle ABC if angle A is equal to 72 degree and B is equal to दे रखा है, एंगल बी दे रखा है 63 डिग्री, फाइंड एंगल सी निकालना है। तो एंगल सी निकालना है तो हमें पता है तीनों एंगल का सम होता है, ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल होते हैं और तीनों का सम होता है 180 डिग्री। तो we know that the sum of the angle of a triangle is 180 degree. तो हम लिखेंगे angle A, angle A plus में एंगल बी प्लस में angle C is equal to होता है हमारा 180 डिग्री। हमारे पास ए की वैल्यू दे रखी है 72 डिग्री और बी इज इक्वल टू है 63 डिग्री, सी हमें निकालना है तो ए की जगह क्या लिखेंगे 72 डिग्री।
प्लस में बी की जगह क्या लिखेंगे? 63 डिग्री। और सी हमें क्या करना है? वैल्यू सी की हमें फाइंड करनी है। Is equal to तीनों का सम होता है 180 degree. Angle A, angle B, angle C, और तीनों को प्लस कर दे क्या होता है? 180 डिग्री। ये हमें पता है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री। अब हम इन दोनों को प्लस करेंगे, ये थ्री प्लस में टू होगा फाइव और सेवन प्लस में सिक्स होता है थर्टीन। तो यानी ए और बी का दोनों का प्लस किया तो 135 आ गया। सी हमारे पास नहीं है, एंगल सी हमें फाइंड करना है तो 180 डिग्री। अब वैल्यू सी की निकालेंगे तो ये 180 डिग्री है। अब ये इस तरफ जाएगा, is equal to का ये साइन है और ये उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस का। तो एंगल सी क्या आ गया? अब 180 डिग्री में से 135 हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करें तो क्या आएगा 45 डिग्री, और यही क्या आएगा हमारा आंसर 45 डिग्री। एंगल सी हमने फाइंड कर दिया 45 डिग्री। अब देखो एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, इन तीनों को प्लस करेंगे, इन दोनों को प्लस किया 135, 135 में 45 प्लस करें तो 180 होता है, और ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम भी क्या होता है 180 होता है। तो एंगल सी हमारा क्या आ गया 45 डिग्री, यही हमारा आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, in a triangle D E F if angle E is equal to 105 degree and angle F is equal to 40 degree, find angle D. या डी एफ भी हो सकता है, कोई भी नाम हो सकता है, एक्स वाई जेड हो सकता है। तो हमें क्या फाइंड करना है, एंगल डी फाइंड करना है, हमें ये निकालना है। एंगल ई दे रखा है, एंगल एफ दे रखा है, तो हमें पता है तीनों एंगल का सम कितना होता है। We know that the sum of the angle of a triangle is 180 degree. तो एंगल क्या होगा हमारा, angle D, angle D plus में एंगल ई प्लस में angle F is equal to होता है, तीनों का सम होता है 180 डिग्री होता है। अब हमारे पास दो एंगल दे रखे हैं, ई दे रखा है और एफ दे रखा है, तो डी हमारे पास नहीं है, एंगल डी हमारे पास नहीं है, फाइंड करना है। प्लस में एंगल ई कितना है, 105 डिग्री एंगल ई हमारा है, प्लस में एंगल एफ कितना है, 40 डिग्री हमारा है एंगल एफ, और is equal to 180 degree. Angle D हमें हमारे पास नहीं है तो डी हम फाइंड करेंगे। अब इन दोनों को प्लस करेंगे 105 और 40 को, तो वो ये हो जाएगा 145 degree is equal to 180 degree. अब हमें एंगल डी फाइंड करना है, एंगल डी हमारे पास नहीं है, एंगल डी हम फाइंड करेंगे तो हम क्या करेंगे, ये 180 डिग्री है ये उधर जाएगा, इज इक्वल टू उस तरफ जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, 45 है ना, माइनस का हो जाएगा। और हम 180 डिग्री में से 145 डिग्री माइनस करेंगे तो हमारे क्या आएगा, एंगल डी आ जाएगा 35 डिग्री का। एंगल डी क्या आएगा, 35 डिग्री, और यही क्या आ गया हमारा आंसर आ गया 35 डिग्री। एंगल क्या निकाल दिया हमने, डी निकाल दिया। ई हमारे पास दे रखा था, एफ हमारे पास दे रखा था, ई निकाल दिया। तीनों को हम प्लस करेंगे तो क्या आएगा, देखो angle D, angle E, angle F, तीनों को प्लस करें तो 180 डिग्री आएगा, 180 डिग्री। तो ये हमने दो को प्लस करके देखा, 105 प्लस में 40 तो होता है 145, और इसमें 35 प्लस करेंगे तो हमारा क्या आता है 180 डिग्री। तो यही हमारा आंसर आ गया। हमें डी फाइंड करना था, डी की वैल्यू क्या आ गई 35 degree. Question number 4, find the angles of a triangle which are in the ratio दे रखा है 3 रेशियो 4 रेशियो 5, यानी एंगल की जगह की बार क्या दे दिया, रेशियो दे दिया, और हमें यहाँ रेशियो से एंगल फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, let the measure of a given angle of the triangle ये हमने क्या लगा दिया, एक्स लगा दिया, थ्री एक्स ये एंगल कर दिया, थ्री एक्स ये डिग्री है, फोर एक्स डिग्री है, फाइव एक्स की डिग्री लगा दी। अब हमें क्या पता है, तीनों को हम प्लस करेंगे, ये हमारे एंगल आ गए, एंगल ये है, एंगल दूसरा है, एंगल थर्ड है, तो तीनों को प्लस करेंगे तो क्या आता है 180 डिग्री। ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। तो ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स, थ्री एक्स प्लस में फोर एक्स प्लस में फाइव एक्स, तीनों एंगल हो गए हमारे, और तीनों एंगल का सम होता है ट्रायंगल का 180 डिग्री होता है हमारा। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को प्लस करेंगे, थ्री प्लस में फोर सेवन और सेवन प्लस में फाइव ट्वेल्व, ये होगा हमारा twelve x is equal to हमारा 180 डिग्री। एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे 180 डिवाइड बाय 12, तो 12 से डिवाइड करेंगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, वन जा, यहाँ से सिक्स बचा और ये जीरो रहा, ट्वेल्व फाइव जा फिफ्टी होता है, नहीं ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी होता है, तो ये आ गया हमारा एक्स की वैल्यू आ गई हमारी 15। अब हमें तीनों एंगल निकालेंगे, तीनों एंगल अब कैसे फाइंड करेंगे, अब देखो एंगल मेजर किए थे हमने थ्री एक्स, तो थ्री एक्स किए थे, तो पहला एंगल हमारा क्या आएगा three multiply fifteen, three multiply first angle हम निकालेंगे यहां से थ्री मल्टीप्लाई में फिफ्टीन, एक्स की वैल्यू 15 आई ना, तो फर्स्ट एंगल हमारे क्या आ गया 45 डिग्री आ गया।
सेकंड हमारा क्या फोर एक्स, तो फोर मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू हमारी फिफ्टीन आ गई, तो आएगा सिक्सटी डिग्री। और थर्ड है फाइव, फाइव एक्स की वैल्यू क्या है फिफ्टीन हमने अभी निकाली है, तो ये आ गया हमारा सेवेंटी फाइव डिग्री। तो ये तीन एंगल हमारे रेशियो से तीन एंगल हमने फाइंड कर दिए, forty five degree, sixty degree, seventy five degree. तीनों को हम प्लस करें तो देखो वन एट्टी आता है, फाइव प्लस में फाइव टेन हो गया तो जीरो कैरी इधर चल जाएगी, तो ये हो गया फोर प्लस में सिक्स टेन और प्लस में सेवन सेवनटीन और वन कैरी एटीन, तो तीनों का सम क्या आ गया हमारा वन हंड्रेड एटी आ गया। तो एंगल क्या आ गया, एंगल आ गया जहाँ थ्री एक्स था वो आ गया फोर्टी फाइव डिग्री का, फोर एक्स वहाँ सिक्सटी डिग्री का, five x seventy five degree, यही हमारा आंसर आ गया, यही हमें एंगल पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, two angle of a triangle are equal, दो एंगल इक्वल है एंड थर्ड, थर्ड एंगल दे रखा है measure seventy degree, find the measure of each of the unknown angle, यानी दो एंगल हमारे इक्वल है वो बताने कितने डिग्री के हैं। एक एंगल दे रखा है, जिस ट्रायंगल के दो एंगल इक्वल हो कैसी ट्रायंगल है, वीडियो को पॉज करके बताओ आप कैसी है। I hope आपने बता दिया होगा। आइसोस्केलेंस ट्रायंगल होती है जिसके दो एंगल क्या होते हैं इक्वल होते हैं। तो हमें पता, हमें पता है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम क्या होता है वन हंड्रेड एटी डिग्री। तो let the measure of each known angle x मान लिया हमने, तो दो एंगल हमारे पास नहीं है तो हमने क्या किया एक्स लेट कर लिया एक्स डिग्री, और दूसरा भी हमने क्या कर लिया एक्स डिग्री, और थर्ड हमारे पास दे रखा है कितना सेवेंटी डिग्री दे रखा है, ये हमारे पास दे रखा है, और तीनों का सम क्या होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अब ये एक्स एक्स कितना हो गया टू एक्स हो गया, टू एक्स। अब ये हमारा है two x is equal to one hundred eighty degree. अब सेवेंटी is equal to इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा साइन इसका चेंज हो जाएगा, प्लस का था तो माइनस का हो गया। अब टू एक्स है और यहां से हमने माइनस कर दिया किसमें से वन हंड्रेड एटी में से, और वन हंड्रेड एटी हमारा कहां से आया क्योंकि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम क्या होता है वन हंड्रेड एटी डिग्री, तो माइनस करेंगे क्या बचेगा वन हंड्रेड टेन डिग्री, और एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे यहां से तो वन हंड्रेड टेन डिवाइड बाय क्या करेंगे divide by two, divide by two करेंगे तो टू से काटें टू फाइव जा टेन और टू फाइव जा टेन, तो एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ गई, एक्स की वैल्यू यहां से आ गई, एक्स की वैल्यू फिफ्टी फाइव डिग्री, एक हमारे फिफ्टी फाइव आया और दोनों एंगल सेम है। इसने बताया था अभी देखो, इसने बताया था the two angle और ट्रायंगल आर इक्वल, दोनों इक्वल है, तो ये 55 डिग्री का है तो अगला भी क्या होगा 55 डिग्री का ही होगा, 55 डिग्री। और एक हमारा दे रखा है वो 70 डिग्री है थर्ड एंगल, सेवेंटी डिग्री है। तीनों को प्लस करेंगे तो हमारे क्या आता है? फाइव और फाइव टेन, वन कैरी और ये आगे एटीन, तो ये हमारे सही है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? दोनों एंगल कितने कितने डिग्री के हैं? फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव के। तो आंसर हमारा क्या आ गया? Fifty five degree. Each unknown angle fifty five degree. Thank you.